हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं नेचुरल डिलाइट बाय Preeti और ये है क्रोटोन। क्रोटोन की काफ़ी सारी वैरायटीज़ होती है, उसमें से सबसे ब्यूटीफुल वैरायटी मुझे यही वाली लगती है। इसकी लीव्स का शेप भी बड़ा बड़ा होता है और ऐसा लगता है हर लीफ पे एक अलग शेड, अलग कलर हो। तो उसके बाद आज की वीडियो की टॉपिक पे बात करते हैं। आज हम एक ऐसा wall decor बनाने वाले हैं जिसमें ट्रूली आपका जो plants के लिए अफेक्शन है वो शो होएगा। इसके लिए सबसे पहले cardboard ले लें और मैंने उस पर पेंसिल से इस तरह से लाइंस बना दी है क्योंकि मुझे इसकी जो प्लेट्स चाहिए cardboard की, वो मतलब स्ट्रिप्स बोलो, प्लेट्स बोलो, इस तरह के पीसेस में कट करूंगी। एक छोटा होगा और एक बड़ा होगा और उनको इस तरह से अरेंज करूंगी कि एक छोटा फिर बड़ा फिर छोटा फिर बड़ा। इसको मैं एक दूसरे cardboard पे अरेंज करने वाली थी, लेकिन फिर मुझे लगा कि अगर मैं इस पे अरेंज करूंगी तो ये बहुत ज़्यादा हेवी हो जाएगा, तो मैंने उसके लिए एक दूसरा तरीका निकाला है, आगे बताऊंगी मैं आपको। तो बस इस तरह से आपको ध्यान रखना, आपको पीसेस का साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग ले लें कि आपको कितनी चौड़ाई चाहिए जो भी आप इसको wall decor बनाने वाले हैं उसकी। तो यहाँ पे मैंने इनको जॉइंट कर दिया है। पीसेस का नंबर भी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं कि आपको कितना बड़ा चाहिए। और मैंने यहाँ पे थ्रेड भी लगा दिया है ताकि मैं इसको नेल्स पे लगा सकूं। और जो पीछे जो मैं बताने वाली थी कि मैंने बाद में प्लान चेंज करके पूरा cardboard नहीं लगा के cardboard की एक स्ट्रिप सी लगा दी है, तो उससे मैंने इसको ज्वाइन कर दिया। गम लगाया मैंने, और जो गम यहाँ पे यूज़ किया है वो home made gum है। इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो मैंने इसी गम से इसको चिपकाया है। अभी थोड़ा सा गीला है, धीरे धीरे सूखेगा तो वो ड्राई हो जाएगा। अब यहाँ पे जो पीसेज जो दोनों के बीच में गैप है, जो प्लेट्स के बीच में, वहां पे मैंने क्या करा, इस गम को थोड़ा सा लिक्विड कर लिया पानी के साथ मिक्स करके, और फिर टिश्यू पेपर को डिप करके मैंने यहाँ पे इस गैप को फिल कर दिया। आप चाहें तो क्ले भी यूज़ कर सकते हैं, पर मुझे थोड़ा सा इजी लगा तो मैंने इस तरह से जो भी सारे गैप्स थे उसमें टिश्यू पेपर थोड़ा भर दिया है गम के साथ, गम और पानी के मिक्सचर के साथ। तो अब ये क्या होगा, थोड़ा सा स्मूथ फिनिश ले लेगा। अभी गीला ही है, अब मुझे इसको थोड़ा सा सूखने के लिए मतलब 24 आवर्स में इसको छोड़ देती हूँ ताकि ये अच्छे से ड्राई हो जाएगा, और ड्राई हो जाएगा तो हम इस पर अच्छे से वर्क कर पाएंगे। इसमें मैंने यहाँ पे oilpaint लिया है और एक्रेलिक कलर लिया है। देखिए सूखने के बाद मैंने यहाँ पे सब तरफ जो मास्किंग टेप है, पेपर टेप है, कारपेंटर टेप भी बोल सकते हैं, वो लगा दी, उससे क्या थोड़ा फिनिश लुक आ जाता है। अब यहाँ पे मैंने येलो कलर लिया है, oilpaint लिया है मैंने यहाँ पे। ये देखिए यहाँ पे फर्स्ट कोट है और सेकंड कोट में कर ही रही हूँ, तो जो ऊपर आपको थोड़ा डार्क कलर दिख रहा है वो सेकंड कोट है और नीचे वाला था वो फर्स्ट कोट था। इसको भी 24 आवर्स के लिए ड्राई होने के लिए छोड़ दिया। ड्राई होने के बाद अब ये रेडी हो गया है आगे पेंटिंग करने के लिए। अब आपको इस पर जो भी आपकी पिक्चर्स बनानी है, मैं यहाँ पे plants की, पोट की, इस तरह से पिक्चर्स बना रही हूँ। जो जो मेरे फेवरेट plants हैं या जो मुझे लग रहा है कि गार्डन से रिलेटेड चीज़ें हैं, वो मैं यहाँ पे ड्रॉ करती जा रही हूँ। ड्रॉ करने के लिए मैंने यहाँ पे एक्रेलिक कलर और पर्ल मेटेलिक जो कलर आता है एक्रेलिक का ही, वो यूज़ किया है। oilpaint सिर्फ मैंने बेस के लिए यूज़ किया है।
तो इस तरह से जो जो आपको पसंद हो सॉरी जो जो आपको पसंद हो वो डिज़ाइंस और जो plants पिक्चर्स आप बना सकते हैं। मैंने कोशिश की है कि एरेका पाम बना दूँ, स्पाइडर प्लांट बना दूँ, कैक्टस बना दूँ, क्योंकि ये सब मेरे फेवरेट plants हैं। बोगनविलिया भी मैंने, वो बोगनविलिया नहीं, जो टेबल रोज़ है वो प्लांट भी मैंने हैंगिंग बास्केट में बनाने की कोशिश की है। दो बर्ड्स बनाई हैं। तो इस तरह से। और लास्ट में मैंने जो मेरा फेवरेट जो मुझे इस पे था प्लांट मॉम लिखा है मैंने, और इसको मैं अपने गेट पे लगाने वाली हूँ क्योंकि बालकनी में तो मेरे बारिश आती है तो ये बारिश से इतना सेफ नहीं है, क्योंकि अगर आप इसको वुड पे बनाएंगे तो थोड़ा सा लॉन्ग लाइफ रहेगा ये। पर मैंने अभी इसको cardboard पे ही बनाया है तो मैं बालकनी में तो नहीं रख पाऊंगी इसको। इसको मैं अपने गेट के बाहर लगाऊंगी ताकि मेरे गेट की एंट्री से ही पता चल जाए कि हाँ यहाँ पे कोई प्लांट मॉम है। तो बस इस तरह से ही रेडी हो गया है और काफ़ी शाइनी इफेक्ट आ रहा है क्योंकि oilpaint यूज़ किया है। अगर इसको आप और सिक्योर है, करना है आपको तो इसको आप वार्निश यूज़ करें, उससे काफ़ी सेफ हो जाएगा। मेरे पास अभी वार्निश तो अवेलेबल नहीं था तो बस मैंने इसको ऐसे ही रखा है। वॉल पे रहेगा तो इतना जल हाँ इतना जल्दी ख़राब नहीं होएगा। तो बस ये आप भी इस तरह से बना सकते हैं, कलर कॉम्बिनेशन जो चाहे आप ले सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही। और अभी एक चीज़ और कि मैंने पहले सोचा था कि इसको कील से ही लगा दूंगी, लेकिन फिर मैंने यहाँ पे सेलो टेप ही लगा दी क्योंकि कील ठोकना करना थोड़ा सा रेंटल फ्रेंडली नहीं होता। तो मैंने यहाँ पे बस उसको सेलो टेप से ही चिपका दिया है और अपने गेट के बाहर यहाँ पे इसको लगा दिया है। तो आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल लग रहा है, मुझे तो बहुत ही पसंद आया ये। और ऊपर जो आप देख रहे हैं ये भी मैंने DIY painting ही बनाई थी, इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आप भी plants लगाते रहें।